दो दिन के हंगामे, ट्वीट्स, रिट्वीट्स के बाद आखिरकार shyam rangeela वाराणसी loksabha सीट से अपना नामांकन दाखिल करने में कामयाब रहे। पीएम मोदी की मिमिक्री करने वाले shyam rangeela ने वाराणसी loksabha सीट से नामांकन दाखिल कर दिया। मंगलवार को shyam rangeela ने प्रशासन पर नामांकन करने से रोकने का आरोप लगाया था। उन्होंने चुनाव आयोग से शिकायत भी की थी। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं the nagari news. इससे पहले shyam rangeela नॉमिनेशन फ़ाइल क्यों नहीं कर पा रहे थे और 14 मई को पूरे दिन वो किस कारण ट्रेन में रहे, ये बताते हैं। पहले बता दें कि वाराणसी में सातवें यानी अंतिम चरण में मतदान होगा। 14 मई को उम्मीदवारों के नामांकन दाखिल करने का आखिरी दिन था। पीएम narendramodi ने भी 14 मई को अपना नामांकन दाखिल किया। दो दिन की जद्दोजहद के बाद shyam rangeela ने नामांकन करके सोशल मीडिया पर पोस्ट किया। shyam rangeela ने लिखा, आप सभी के प्यार और सहयोग से नियमानुसार सभी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हुए मैंने नामांकन दाखिल कर दिया। मेरे इस देश के लोकतंत्र पर अब भी पूरा भरोसा है। अब आगे के दो तीन दिन महत्वपूर्ण होंगे। आप सभी का सहयोग के लिए बहुत धन्यवाद। हमारे लोकतंत्र के प्रहरी सभी चुनाव अधिकारियों के हाथ में मेरा चुनावी भविष्य है। ये सभी हमारे विश्वास को मजबूत करेंगे। अगर आपको नहीं याद आया कि shyam rangeela कौन है तो आपको तफसील से बताते हैं। अक्सर मोदी की मिमिक्री करते हुए इनके वीडियोस वायरल होते हैं। उन्होंने अपने Twitter बायो में लिखा है कि वो कॉमेडियन है और वोट देने के अधिकार बचाने के लिए पीएम के खिलाफ वाराणसी से चुनाव लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। उनका नामांकन काफी ड्रामेटिक रहा। इससे पहले तेरह मई को shyam rangeela ने एक वीडियो बनाया था जिसमें वो बता रहे थे कि उन्हें नामांकन दाखिल करने नहीं दिया जा रहा है। मीडिया को उन्होंने बताया था, आज लोकतंत्र का गला घुटते अपनी आँखों से देखा है। मैं नेता नहीं कॉमेडियन हूँ, फिर भी नामांकन दाखिल करने निकला। सोचा जो होगा वो देखा जाएगा, लेकिन जो हो रहा है ना वो सोचा था और ना देखा जा रहा है। प्रस्तावक भी थे, फॉर्म भी भरा हुआ था, बस कोई लेने को तैयार नहीं था। कल फिर कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ पीएम narendramodi ने भी 14 मई को वाराणसी से नामांकन दाखिल किया। इस दौरान उनके साथ गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, योगी आदित्यनाथ सहित कई बड़े नेता मौजूद रहे। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए the nagari news. शुक्रिया।